हेलो दोस्तों, मैं कुंदन कुमार हमारे YouTube channel KR Exam में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को मालूम है कि 4 मई से मैट्रिक और इंटर का फाइनल परीक्षा शुरू होने वाला है। तो दोस्तों, आज से आपको हमारे चैनल द्वारा डेली इंपॉर्टेंट प्रश्न करवाया जाएगा, जो कि आपके आने वाले परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। ठीक है, तो दोस्तों आप लोग डेली एक वीडियो जरूर देख लीजिएगा ताकि आप अपने परीक्षा में ज़्यादा से ज़्यादा अंक प्राप्त कर सके। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और इससे पहले यदि चैनल में नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, साइड में बेल आइकन की घंटी है उसको भी दबा लीजिए ताकि आपको डेली का वीडियो जो है वो आपको मिल पाए। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का जो पहला प्रश्न है वह है सांस लेना कैसी रासायनिक अभिक्रिया है। तो दोस्तों जब हम लोग सांस लेते हैं तो हमें ऊर्जा की प्राप्ति होती है। तो ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया के बाद में ऊष्मा की प्राप्ति होती है उसे हम लोग ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वह ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होगा। अब बात करते हैं ऊष्माशोषी अभिक्रिया का। तो ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया के बाद में ऊष्मा का शोषण होता है, मतलब ऊष्मा की हानि होती है, उसे ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहते हैं। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वह ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होगा, क्योंकि सांस लेने के बाद में हमें ऊर्जा मिलती है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। तो देखिए दूसरा जो प्रश्न है वह है प्रकाश की किरणें कैसी गमन करती है। तो जब कोई प्रकाश की किरणें जो है गमन करती है तो हमेशा वह एक सीधी रेखा में गमन करती है। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, एक सीधी रेखा में। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न। तो दोस्तों अगला जो प्रश्न है वह है हमारे शरीर में भोजन के पाचन द्वारा किस प्रकार की अभिक्रिया प्रदर्शित होती है। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा वह होगा वियोजन अभिक्रिया। जब हम लोग खाना खाते हैं तो इसमें किस प्रकार की अभिक्रिया होती है, तो वियोजन अभिक्रिया होती है। और वियोजन अभिक्रिया ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें एक अभिकारक टूटकर दो या दो से अधिक उत्पाद में बदल जाता है उसे वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। ठीक है, मतलब हम लोग खाना खाते हैं कोई एक चीज़, जैसे कि हम लोग चावल खाते हैं, तो जब उसका पाचन होता है पेट के अंदर में तो वह दो या दो से अधिक जो है उत्पाद के रूप में बदल जाता है, इसीलिए इसका जो सही उत्तर होगा वह है वियोजन अभिक्रिया। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न का। तो देखिए अगला जो प्रश्न है वह है निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है। तो दोस्तों निर्वात में प्रकाश की चाल जो है वो थ्री इंटू टेन पर पावर एट मीटर प्रति सेकेंड होता है। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न को। अगला जो प्रश्न है वह उपचयन अपचयन अभिक्रिया का दूसरा नाम क्या है। तो दोस्तों उपचयन अपचयन का दूसरा नाम जो है वह है रेडॉक्स अभिक्रिया। ठीक है, आपको याद होना चाहिए। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न का। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है स्पष्ट देखने के लिए न्यूनतम दूरी कितना होना चाहिए। आपको जो है स्पष्ट देखने के लिए न्यूनतम कितना दूरी होना चाहिए, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो 25 सेंटीमीटर होगा। ठीक है दोस्तों, 25 सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा।
तो अब अगला जो प्रश्न है वह है बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है, ठीक है। तो बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र जो है वह है N A H C O three, N A H C O three baking soda का रासायनिक सूत्र होता है। और यदि आपको रासायनिक नाम पूछेगा, ठीक है, यदि रासायनिक नाम पूछेगा तो ये हो जाएगा सोडियम बाइकार्बोनेट। क्या होगा दोस्तों? सोडियम बाइकार्बोनेट होगा, ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट इसका सही उत्तर होता है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगला प्रश्न का। तो अगला प्रश्न है धारा मापने के यंत्र को क्या कहते हैं? तो धारा मापने के यंत्र को ए मीटर कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? ए मीटर कहते हैं धारा मापने वाले यंत्र को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। चलिए बात करते हैं अगला प्रश्न का। अगला प्रश्न है सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो दोस्तों सिरका में जो है वो है एसिटिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है, एसिटिक अम्ल जो है वो सिरका में पाया जाता है। बात करते हैं अगला प्रश्न का। अगला प्रश्न है साधारण नमक का सूत्र क्या होता है? आपको मालूम होना चाहिए, बहुत ही आसान प्रश्न है। तो साधारण नमक का सूत्र जो है वो है NaCl, ठीक है, NaCl होता है साधारण नमक का सूत्र, ठीक है, जो कि सोडियम क्लोराइड होता है इसका रासायनिक नाम। चलिए बात करते हैं अगला प्रश्न का। तो अगला प्रश्न जो है वह है यहाँ पर कि किसी विलयन का पीएच मान यदि पाँच है तो वह क्या होगा, ठीक है। तो आपको मालूम होना चाहिए पीएच स्केल, ठीक है, पीएच स्केल के बारे में आपको पता होना चाहिए। पीएच स्केल में लेकर यहाँ से जो है पीएच स्केल माना कि ये पीएच स्केल है, ये जीरो से शुरू होता है, ठीक है दोस्तों, zero one two three four ये यहाँ पर चौदह तक जाता है। तो यहाँ पर जो सात है बीच में होता है सात, ठीक है, तो सात से इधर जो है वो अम्लीय प्रकृति का होता है और सात से अधिक जो होता है वो क्षारकीय प्रकृति का होता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर पाँच बोल रहा है तो पाँच मतलब सात के कम है, ठीक है, सात के कम है मतलब यह जो है एक अम्ल है। चलिए बात करते हैं अब अगला प्रश्न का। तो अगला जो प्रश्न है वह है C A O C L two यौगिक का प्रचलित नाम क्या है? तो दोस्तों C A O C L two इसका जो प्रचलित नाम है वह है विरंजक चूर्ण। क्या है दोस्तों? विरंजक चूर्ण इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगला प्रश्न का। तो अगला जो प्रश्न है वह है धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो दोस्तों धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वह है N A two C O three into ten H two O, इसका जो है सही उत्तर होगा, ठीक है, N A two C O three into ten H two O. और यदि आपको रासायनिक नाम पूछेगा तो रासायनिक नाम इसका है सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट, ठीक है दोस्तों, आपको याद रखना है सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट इसका रासायनिक नाम है। और रासायनिक सूत्र क्या है? N A two C O three into ten H two O. चलिए बात करते हैं अगला प्रश्न का। तो अगला प्रश्न है प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो दोस्तों प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र होता है C A S O four into half H two O. Option number A इसका सही होगा, ठीक है, C A S O four into half H two O, ठीक है। तो इसका जो रासायनिक सूत्र है वो C A S O four into half H two O होगा। और रासायनिक नाम यदि पूछेगा तो रासायनिक नाम हो जाएगा कैल्शियम सल्फेट अर्धहाइड्रेट, ठीक है। चलिए बात करते हैं अब अगला प्रश्न का। तो अगला प्रश्न है विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? तो विद्युत आवेश का एसआई मात्रक आप सभी को मालूम होना चाहिए कूलाम होता है, ठीक है। तो कूलाम ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। चलिए बात करते हैं अगला प्रश्न का। अगला प्रश्न है ओम किस राशि का मात्रक है? तो दोस्तों ओम जो है वो प्रतिरोध का मात्रक होता है, आपको याद है, ठीक है, प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम। चलिए बात करते हैं अगला प्रश्न का। अगला प्रश्न है फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम के अंगूठे जो है अंगूठा, ठीक है, अंगूठा जो है वो किसे प्रदर्शित करती है? तो ये होता है बल की दिशा को, ठीक है, बल की दिशा जो है वो फ्लेमिंग के वाम हस्त का जो नियम है वह जो उसमें अंगूठा होता है, अंगूठा जो है वो बल की दिशा को प्रदर्शित करता है। चलिए बात करते हैं अगला प्रश्न का। तो अगला प्रश्न है भू संपर्क तार का क्या तार क्या कार्य होता है, ठीक है, जो हम लोग आर्थिंग जिसको कि बोलते हैं, ठीक है, तो आर्थिंग का क्या कार्य होता है? तो ये आपका जो सही उत्तर होगा वो विद्युत के झटका से बचाना, ठीक है, विद्युत के झटका से बचाना। यदि कहीं पर शॉर्ट हो जाता है तो उसमें विद्युत का झटका से बचाना होता है, ठीक है। इसका और भी बहुत सारे कार्य होता है, ठीक है, लेकिन जो मुख्य कार्य है वह है विद्युत के झटके से बचाना। चलिए बात करते हैं अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न है जिप्सम का सूत्र क्या होता है? तो जिप्सम का जो सूत्र होता है वह आपको याद होना चाहिए C A S O four into two H two O, ठीक है, C A S O four into two H two O इसका सही उत्तर हो जाएगा जिप्सम का, ठीक है। तो दोस्तों अगला जो प्रश्न है वह है लिटमस का स्रोत क्या है, ठीक है। तो दोस्तों लिटमस का जो स्रोत है वह है लीचेन का पौधा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। लीचेन का पौधा जो है इसी से लिटमस जो है वो निकाला जाता है, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज का ट्वेंटी जो है इंपॉर्टेंट प्रश्न जो कि मैंने आपको बता दिया। अब अगला जो वीडियो आएगा वो कल आएगा, ठीक है दोस्तों। तो कल भी आपको साइंस के ही इंपॉर्टेंट प्रश्न करवाया जाएगा। तो दोस्तों आप लोग डेली वीडियो को जरूर देखिएगा ताकि आप अपने एग्जाम में जो है ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न कर सके। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आपको डेली अपडेट मिल सके।